Hi everyone, welcome back to my channel computer tips and programming. तो आज के हम LARAVEL की series की API में बात करने वाले हैं कि PUT method का कैसे यूज़ करते हैं, इसमें क्या होता है। तो मैं बता दूं आपको, इसके पहले मैंने get method post method बता दिया है। ये अभी जो स्क्रीन पर दिख रहा है post method का था। तो get method में क्या करते थे, डेटा फेच करते थे। post method में क्या करते थे, डेटाबेस में डेटा सेव करते थे। और PUT method में क्या करेंगे हम, जब हम डाटा अपडेट करना होगा, मान लीजिए कि जो हमने डेटा पिछली बार सेव किया था अगर उसको अपडेट करना चाहते हैं तो अपडेट कैसे होगा, तो उसके लिए हम कैसे PUT method अप्लाई करते हैं वो देखना है हमें। तो सबसे पहले मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर सेलेक्ट कर लेता हूँ PUT method. Okay, यहाँ पर ये सिलेक्ट हो गया। उसके बाद मैं यहाँ पर करता हूँ बॉडी है, रॉ है, उसके बाद ये सही है इतना, चलिए ये तो सही है, जैसे यहाँ तक सिलेक्टेड है, क्लियर। अब मुझे क्या करना था, अब ये जो नेम सानू है और ईमेल sanu@gmail.com है, अब मैं चाहता हूँ इसको कि अपडेट करूँ। तो अपडेट करने के लिए क्या करना होगा, मुझे पार्टिकुलर आईडी के थ्रू जाना होगा। तो चलिए मैं पार्टिकुलर आईडी के थ्रू जाता हूँ। यहाँ पर लिखता हूँ मैं कॉमा, और यहाँ पर इसका मैं आईडी भी देता हूँ। तो इसका आईडी क्या था वो देते हैं। तो इसका आईडी था, चलिए ये हो गया इसका, then colon. अब इसका आईडी चेक कर लेते हैं कि इसका आईडी क्या था। तो इसका आईडी था मेरा, डेटाबेस में जाते हैं, और ये था सानू का 6th ID, clear. तो यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर 6 ले लेता हूँ। तो लीजिए यहाँ पर मैंने 6 ले लिया। ऑलराइट, चलिए अब मेरा नेक्स्ट स्टेप क्या होगा, अब हम चलते हैं अपने api.php पर, जहाँ पर हमने क्या किया था, यहाँ पर इसका राउट प्रोवाइड किया था। तो चलिए चलते हैं। अब यहाँ पर हमने जो पोस्ट के लिए राउट प्रोवाइड किया, जहाँ पर हम क्या करते थे, डेटाबेस में डेटा सेव करते थे। तो अब हमें क्या करना है, अब डेटाबेस में हमें डेटा अपडेट करना है। तो ये बेसिक सा चीज़ है। पहले अगर API में आप यहाँ पर अपने API को कॉल, अपने इस कंट्रोलर को यहाँ पर कॉल भी कीजिएगा, उसका राउट क्रिएट कीजिएगा। तो चलिए राउट क्रिएट करते हैं। तो यहाँ पर मैं करता हूँ राउट। अब हमें क्या करना है, अब हमें यूज़ करना है PUT method का। तो यहाँ पर मैं लेता हूँ पुट, क्लियर, एंड then यहाँ पर मैं देता हूँ इसके लिए एक URL link देता हूँ। तो यहाँ पर लिखता हूँ update data, clear, update data से मैंने दे दिया। एंड then यहाँ पर इसके लिए मैं बनाता हूँ, इसके कंट्रोल का नेम लिखता हूँ। तो मेरे कंट्रोल का नेम हो गया माई API। Then यहाँ पर कॉमा क्लास, सॉरी, then यहाँ पर कॉलन कॉलन क्लास, यहाँ पर कॉमा, और उसके बाद क्या करूँगा मैं मेथड का नेम दूंगा। तो मेथड अपडेट ही देते हैं क्योंकि अपडेट वाला हम काम करने वाले हैं। तो जो अभी फंक्शन मैं बनाऊंगा तो उसमें मेथड क्या करूंगा, अपडेट दे दूंगा। तो ये मैं सेव करता हूँ। अब चलता हूँ मैं अपने कंट्रोलर पर। अब कंट्रोलर में क्या करेंगे हम, अब यहाँ पर कंट्रोलर में आते हैं और एक फंक्शन क्रिएट करते हैं। तो चलिए फंक्शन क्रिएट करता हूँ मैं, एक फंक्शन बनाता हूँ मैं, फंक्शन का नाम देता हूँ क्या मैं यहाँ पर अपडेट। तो लीजिए मैंने फंक्शन का नाम दे दिया अपडेट, ब्रैकेट। अब क्या करेंगे हम, यहाँ पर रिक्वेस्ट डालते हैं, ठीक है, डॉलर रिक्वेस्ट, क्लियर। अब ये तो हो गया। यहाँ पर मैं एक वेरिएबल क्रिएट करता हूँ डॉलर स्टूडेंट, क्योंकि स्टूडेंट वाला जो मेरा टेबल है उसमें मुझे डेटा अपडेट करना है, तो यहाँ पर मैंने स्टूडेंट नाम से एक वेरिएबल बना दिया। क्लियर, ये वेरिएबल हो गया मेरा इक्वल टू। अब एक बात और आपको ध्यान देना है कि आप जो स्टूडेंट में डेटा अपडेट करेंगे तो किसके थ्रू, किसी आईडी के थ्रू ही अपडेट करेंगे ना, क्योंकि पार्टिकुलर आपको डेटा अपडेट करना है तो पार्टिकुलर आईडी के थ्रू करेंगे हम। तो यहाँ पर मैं लिखता हूँ स्टूडेंट फाइंड, क्या फाइंड करेगा ये, अब ये फाइंड करेगा इसके पार्टिकुलर आईडी के थ्रू चलेगा, तो REQ, और यहाँ पर मैं देता हूँ आईडी, क्योंकि आईडी के थ्रू हम लोग फाइंड करेंगे डेटा को जिसको अपडेट करना है मुझे। क्लियर, तो चलिए ये तो हो गया। यहाँ पर इसे क्लोज करता हूँ सेमीकोलन से, enter here, then dollar student. चलिए स्टूडेंट हो गया। क्या अपडेट करना है मुझे, नेम अपडेट करना है उसका। Clear, dollar request then name, alright. और मुझे क्या करना है, उसका ईमेल भी अपडेट करना है। तो चलिए स्टूडेंट then यहाँ पर ईमेल डॉलर REQ then यहाँ पर ईमेल, ऑलराइट। यहाँ तक तो क्लियर है, ठीक है। अब इसको क्या करते हैं, हम इसको सेव करते हैं। तो चलिए इसको सेव करते हैं, तो डॉलर स्टूडेंट और इसको करते हैं सेव। कुछ I think alright, देख लेंगे फिर। क्लियर, अब इसको सेव करते हैं हम, तो सेमीकोलन से यहाँ देता हूँ मैं। अब क्या करना है मुझे, एक बात आपको पता है, अब क्या करता हूँ मैं, रिजल्ट इसको देता हूँ, डॉलर वेरिएबल रिजल्ट करता हूँ, और मैं चाहता हूँ कि जब ये सेव हो मेरा डेटा तो मुझे वहाँ पर एक मैसेज मिले कि हाँ आपका डेटा सेव हो गया। तो यहाँ पर मैं करता हूँ डॉलर रिजल्ट स्टूडेंट, और यहाँ पर मैं बस यही वाला आपका ए फिल्स वाला जो था ये वाला मैं ले लेता हूँ यहाँ से। क्लियर, then यहाँ पर पेस्ट करता हूँ और ये data has been updated and data, या फिर यहाँ पर अपडेट फील्ड कर देता हूँ।
क्लियर। तो आपका जैसे डेटा सेव होगा, अपडेट होगा, तो यहाँ पर आपको मैसेज मिल जाएगा data has been updated. Clear, यहाँ तक तो हो गया। चेक कर लेते हैं एक बार, सब सही है, सब सही है। अब यहाँ पर चलते हैं और यहाँ पर मुझे अब क्या करना होगा, अपने यूआरएल का जो था नेम वो देना होगा। तो यूआरएल का नेम मेरा क्या था, यहाँ पर अपडेट डेटा था, तो इसको मैं कॉपी करता हूँ यहाँ पर और पोस्टमैन में यहाँ जाता हूँ और यहाँ ऐड लिंक के जगह क्या करता हूँ मैं, अपडेट डेटा देता हूँ। क्लियर। 6 वाले डेटा को क्या करना है मुझे, सानूप था यहाँ पर पहले, तो सानूप एम कर देता हूँ इसको मैं, और यहाँ पर sanm@gmail.com करता हूँ। क्लियर, ये मुझे अपडेट करना है। सेंड करता हूँ यहाँ पर, देखिए आपको क्या मिलता है, तो return data has been updated. तो चेक कर लेते हैं वहाँ पर डेटाबेस में डेटा अपडेट हुआ है कि नहीं। तो यहाँ पर मैं ब्राउज करता हूँ, तो यहाँ सानूप था, देखिए अब सानूप एम हो गया है, m@gmail.com। मान लीजिए कि अगर मुझे ID 2 को करना है या ID 3 को अपडेट करना है, तो चलिए ID 3 को अपडेट करता हूँ मैं। तो क्या करूँगा मैं, सिंपल है, बस यहाँ ID 6 था पहले, तो ID 3 को करते हैं। यहाँ पर मैं 3 ले लिया और यहाँ पर लेता हूँ मैं दीपक, यहाँ पर दीपक ले लिया मैंने और यहाँ पर रखता हूँ मैं d@gmail.com। Clear, send करता हूँ इसको, तो देखिए आपको यहाँ मैसेज में return data has been updated. यहाँ पर जाते हैं अपने ब्राउज़र में और यहाँ पर मैं ब्राउज करता हूँ, तो 3 नंबर का आईडी देखिए दीपक एम हो गया d@gmail.com। तो यहाँ से आपका ये पता चल गया कि कैसे, अब तक के वीडियो में आपने देख लिया कि कैसे अपडेट करना है, कैसे डेटाबेस में डेटा सेव करना है और कैसे डेटाबेस से डेटा फेच करना है। तो ये कंप्लीट होता है। फिर मिलता है अगले वीडियो में, तब तक के लिए all the best, take care, bye bye. और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए। चलिए ठीक है, फिर मिलते हैं।